नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर दोस्तों अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं करक राशी के लोगों के बारे में जी हाँ दोस्तों अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे करक राशी के लोगों के बारे में और जाते हैं यदि बात करें राशी चक्र की तो राशी चक्र में करक राशी चोथे स्थान बराती है करक राशी का स्वामी ग्रह चंद्रमा माना जाता है यह जलतत्व की राशी होती है चंडर्मा के प्रभाब के कारण करक राशी के जातक शांत, सौमे, संबेजंशिल और भाबुक प्रकिर्टी के माने जाते हैं यदि बात करें करक राशी के लोगों के बारे में तो करक राशी के लोगों को अपने जीवन में काफी उतार चड़ाप और परिशानियों का सामना करना पड़ता है लेकिन करक राशी के जातकों को इस चीज से कभी भी घबराना नहीं चाहिए क्योंकि तमाम परिशानियों औ उतार चड़ाप का सामना करने के बाबजूद करक राशी के लोग अंतता अपने जीवन में अपना रास्ता बना ही लेते हैं यदि करक राशी के लोग अपना भविश्य, बनस्वती विज्ञान, चिकित्सा, फोटोगरफी, पशुपालन, बेकरी उध्योग, होटल, रेस्ट और समुद्री चीजों में बनाते हैं तो वास्तम में कम मेहनत करने के उपरांध भी करक राशी के जातकों को इन कारेश शेत्रों में बहुत जल्दी सफलता प्राप्त होती है यदि करक राशी के जातक चाहें तो वह अपने जीवन में फलों का सबजियों का सूखे मेबे और चाय कौफी का कारूबार भी कर सकते हैं इन कारूबार में भी करक राशी के जातकों को सीगर और स्थाई सफलता प्राप्त होती है करक राशी के लोगों को अपने जीवन में धैरे बनाये रखने की जरूरत होती है क्योंकि इनके जीवन में उतार चढ़ाव बहुत होत भी आप लोग अपने जीवन में स्थाई सफलता को प्राप्त करते हैं राशी का प्रभाव हर वैक्ति के जीवन पर देखा जाता है इसलिए वैक्ति को अपने जीवन में अपनी राशी अनुसार ही अपना कारेचेतर चुनना चाहिए यदि वैक्ति राशी अनुसार अपने क कारे छेत्र को चुनता है तो वास्तव में उसे शीग्र और बहुत जल्दी सफलता प्राप्त होती है अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही आशा करता हूं के वीडियो में दी गई जानकारी आप सब लोगों को अच्छी लगी होगी वीडियो देखने के लिए आप सब लो प्राप्त